नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका डेली वन टोपिक बाई एके यूट्यूब चैनल पर रोसो के जीवन परीचे को हम इस वीडियो नोट में देखेंगे वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है यदि आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब चरूर कर ले साथ में टेलीराम चैनल का लिंख डिसक्रिप्चन में उसे जॉईन कर ले प्रीविए वीडियो उसको एक प्लेलिस्ट में डिया गया है उस पे क्लिक करके आप चरूर देखें चले शुरू करते हैं आज का ये वीडियो नोट अच्छा लगे तो लाइक, शेयर, कमेंट कर दीजिएगा और शेयर तो आप करते ही हैं रूसो को हम देखे हैं तो रूसो का सामान्य जो जीवन परीचे है उसके बारे में हम इस वीडियो नोट में देखते हैं जैसा कि दोस्तों हमने इससे पहले होप्स और लोग के बारे में दिन किया, वहावी हमने समझोता सिद्धान्त को पढ़ा था, सामाजिक समझोता सिद्धान्त को पढ़ा था कि यह आपने पढ़ा है मेरे साथ तो तो सामाजिक समझोता सिद्धान्त की जब हम बात करते हैं तो हमें तीन नाम एक साथ लिए जाते हैं हॉप्स, लोक और रूसो जिसमें हॉप्स और लोक के बारे में हम देख चुके उनके द्वारा बताए गए मानव सोभाव प्राकरति का वस्ता समझोता क्यों हुआ कैसे हुआ क्या जोरुत पड़ी सबकी चर्चा हमने कर ली उनके सम्मंदित महत्कून रचनाओं को भी देख लिया अब हम देखते हैं रूसो के सामाने जीवन परिचे को कि रूसो का जनम कहा हुआ कौन-कौन सी परिशानिया आई कब इनके जीवन में बदलाव हुआ और कौन-कौन सी इनों ने अपनी रचनाएं लिखी ठीक है इनी बातों पर हम इस वीडियो नोट में बात करेंगे आगे आने वाले वीडियो नोट में हम रूसो के मानव सोभाव और प्राकृति का वस्ता इन जितने भी पॉइंट्स हैं सबको अच्छे से आपको से शेयर करेंगे ठीक है तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं रूसो के जनम की तो रूसो का जनम हुआ 28 जून 1712 को कहां पर हुआ जिनेवा में होता है रूसो के पिता का नाम आईजेक रूसो और रूसो का पूरा नाम यदि परिक्षा में पूछा जाए तो जीन जैक्स रूसो है जिसे हम जे जे रूसो कह सकते हैं जीन जैक्स रूसो ठीक है रूसो के पिता जो थे जिनका नाम आईजेक रूसो था इनका चरितर ज़्यादा अच्छा नहीं था इनकी मनोबरती अच्छी नहीं होने के कारण ये रूसों को ज़्यादा बड़ी शिक्षा नहीं दे पाए जनम के शुरुवाती दिने काफी संगर्श बरा रहा रूसों के लिए मा का बच्पन में ही छोड़ कर चले जाना पिता के द्वारा रूसों में बुरी भावना का परसार करना बुरी भावना का परसार का मतलब ये है कि रूसों के पिता रूसों से रात रात भर असलील कहानिया वे उपन्यास जोर जोर से पढ़कर सुनाने को कहते थे और इसलिए वो रूसों को रात बर जगाए रखते थे अब इसमें ये तो हुआ कि रूसों को बहुत कम समय की समय में या छोटी आयू में पढ़ने वे समझने का अभ्यास तो हो गया लेकिन रूसों में एक गंदी प्रवर्ती और जनम ले गई वो थी वासनात्मक प्रवर्ती वासनात्मक प्रवर्ती में वो प्रतेक चीज को अनुभव करता था लेकिन उससे समझता नहीं था ठीक है ना तो जीवन में बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा रूसो के द्वारा रूसो के पिता के द्वारा रूसो की भावना पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ा ठीक है किसी कारण से रूसो को रूसो के पिता को वहाँ से भागना पड़ा तो रूसो को किसके पास रहना पड़ा अपने चाचा के पास में जब रूसो अपने चाचा के पास रह रहे थे तो जब उनकी उम्र दशवर्ष थी लेकिन उनके चाचा ने दो वर्ष के बाद में उसे एक व्यक्ति के पास जिनेवा छोड़ कर आया क्या काम करने के लिए खुदाई का काम करने के लिए छोड़के आया कि काम सीख लेगा अपना पेट भर लेगा लेकिन वो जो मालिक था वो उस पर अत्याजार करता था पीटता था रूसो को तो रूसो वहां सर वहां से निकल गया ठीक, अब इन दिनों पे रूसो के पास में जिस भी महिला ने जिस भी महिला ने रूसो का पालन पोशन करने की सोची रूसो ने उसी के साथ अपना प्रेम प्रसंग शुरू कर दिया क्योंकि वासना प्रवर्ति उसके पिता ने उसके अंदर गुसा दी थी, ठीक है क्योंकि वो रात दिन उससे ऐसे ही पढ़ने की जीजे जोर-जोर से पढ़वाता था तो एक बच्चे के मन पर जल्दी से जल्दी प्रभाव पढ़ गया रूसो का आवारा भारा जीवन शुरू हो गया रूसो इसके बाद में फ्रांस चला गया वहाँ पर उसने अपने पेट बरने के लिए चोटी-मोटी चोरी भी की कोई काम किया वो छूटा कहीं नोकरी की वहाँ से उसको निकाल दिया गया ठीक है न तो ऐसा हम देख सकते हैं कि रूसो ने काफी अपने जीवन में दरदर की ठोकरे खाई क्या खाई दरदर की ठोकरे खाई किसने रूसो ने ठीक है फिर ऐसे वो गूमने फिरने के बाद में 1741 में 1741 में रूसो के कुछ दोस्तों ने उसको साहता दी और वेनिस में फ्रांस के राजदूत की सचीव की नोकरी उनको मिल गयी अठारा महीने नोकरी की फिर से उसे निकाल दिया गया सत्रा सो चम्वालिस का समय आता है सत्रा सो चम्वालिस इस सत्रा सो चम्वालिस में फिर से वो पेरिस आ जाता है बदनाम रूसो को दोस्तों ने भी अब लात मार दी उससे हट गए ठीक है अब रूसो जा था उसकी ये इस्तिती तक आगई कि वो भीक मांग कर जीवन व्यतीत करने लगा ठीक है ना भीक मांग के जीवन व्यतीत करने लगा सत्रा सो पचास इस्वी की बात है सत्रा सो पचास इस्वी में रूसो के जीवन में एक घटना घटी जिसमें उसमें एक क्रांतिकारी परिवर्तन आ गया सत्रा सो पचास के दोर में रूसो के जीवन में क्रांतिकारी परिवर्तन हुआ प्रसिद दाशनिक दिद्रों से मिलनों की प्रक्रिया प्रसिद दार्षनिक दिदरों से मिलने के लिए जब रूसों सड़क पर जा रहा था तो उसे एक पेज, एक प्रस्ट, एक पन्ना पड़ा हुआ मिला इसमें पेजिस की सबसे बड़ी सायतिक संस्ता D. John Academy कौन सी Academy? D. D. John Academy ठीक है? D. John Academy की ओर से एक ऐसे competition था निबंद परत्योगिता थी इस निबंद परत्योगिता में रूसों ने भाग लिया इस निबंद परत्योगिता के सीर्षक को देखते ही उसके मन में विविन ख्यालात उफान लेने लगे जिसका शीरशक्था विज्ञान तथा कला की प्रकृति ने नैतिक्ता को भरष्ट करने में योग दिया है अत्वा इसे विशुद करने में तो विन-विन विचार आए मस्तिश्क रूसो लिखता है कि मस्तिश्क हजारो प्रकाश के किरणों से चकाचोंद हो गया समाज में करांतिकारी परिवर्तन आने के लिए वो तत्पर हो गए रूसो को इसमें भाग लेने के बाद में प्रथमिस्तान प्राप्त हुआ इस निबंद प्रत्योगता में प्रथमिस्तान प्राप्त हुआ प्रतमस्तान मिलते ही रूसों को पहचान मिल गई विश्विक्यात बना दिया गया इसके बाद वो दिद्रों से भी मिले और वॉल्टेर से भी मिले दिद्रों और वॉल्टेर दोनों से उनकी मुलाकात हुई ठीक है न? तो यहां पर हम कह सकते हैं कि रूसों ने जब अपना ध्यान इस तरफ लगाया क्रांतिकारी परिवर्तन के बाद में तो फिर समय था 1754 का 1754 में फिर से उन्होंने दूसरी निबंद परत्योगता में इस्सा लिया जिसका शीशक्ता मनुश्यों में विशमता उत्पन होने का क्या कारण है क्या प्राकरतिक कानून इसका समर्थन करते हैं इस निबंद में भी नीजी संपत्य तता आर्थिक विशमता के कारणों पर रूसों ने प्रकास डाला हाला कि जो अकैडमी के जितने भी दाशनिक थे उनके विचार रूसों से मिले नहीं इसलिए रूसों को इसमें कुछ भी प्राप्त नहीं हो सका दूसरे निबंद में बाद में यही निबंद डिसकोर्सेज ओन दा ओरिजन ओन इनिक्वैलिटी में प्रकाशित किया गया ठीक है जिसकी फ्रांस की जंता में एक हलचल उसने पैदा कर दी थी और यही ग्रंत डिसकोर्सेज ओन दा ओरिजन ओफ इनिक्वैलिटी इनिक्वैलिटी जो था यह फ्रांस में करांतिकार्यों की बाइबल बन गया था आगे जो किताबों की नाम आएंगे मैंने उसमें आपको बता दूँगा ठीक है फिर उन्हेंने सोशल कॉंट्रेक्ट लिखी इमाईल लिखी काफी सारे विचार इन्होंने लिखे फ्रेंज सरकार ने इन्हों गिरफतार भी कर लिया बंदी बनाने का आदेश भी दिया रूसों को अपनी जान बचाने के लिए फ्रांस भागना पड़ा परताडित होकर रूसों चिड़चिड़ा होकर पागलों की तरह स्वीजल लैंड इंग लैंड में चक्र काटता रहा अपने मित्रों पर शक करने लगा कि वो भी उसे मार डालना चाहते हैं इसी प्रकार की मनोवर्ति उनकी हो गई और फिर अने को रचनाएं और विचार देते हुए परिशान होते हुए घूमते विरते हुए 1778 में 66 वर्ष की आयू में रूसों का देहांत हो जाता है क्या हो जाता है रूसों का देहांत हो जाता है ठीक है तो ये रूसों का एक हलका सा छोटा सा जीवन परीचा था अब रूसों की कुछ मैत्पून रचनाएं हैं द्यान में रखेगा Discourses on the Moral of the Arts and Science Discourses on the Origin of Inequality ये वही है जो रूसों ने 1754 में अपने एक निबंद के माध्यम से बताया था और ये फिर बाद में प्रकाशित हुआ था ठीक है Social Contract सबसे प्रसिद रचना राजनिती पर प्रसिद रचना है Social Contract ठीक है Email जो है ये शिक्षा पर है इसका विशे क्या है राजनिती इसका विशे क्या है शिक्षा ठीक है The Social Contract Email Confections और Economic Political ये इनकी कुछ महतपुन रचनाए है ठीक है न तो हमने रूसों के बारे में देखा कि रूसों का कैसे जीवन बिगड़ता है और फिर रूसों की जीवन में कैसे अचानक परिवर्तन आते है रूसों निबंद लिखता है रूसों रचनाए लिखता है रूसों के जीवन में 1750 के देशक में काफी बदलाव आता है ठीक है न और रूसों के जो मन के विचार थे वो पिता से कितने बुरी तरीके से प्रभावित हुए थे उसी तरह ये दिद्रो और वॉल्टियर से भी प्रभावित हुए और फिर उन्हों ने बहुत सारी अपनी ग्यान की रचनाए लिखी तो राजनितिक विचार में हम इनके देखेंगे की रूसो के राजनितिक विचार क्या थे रूसो का सामाजिक समझोता क्या था रूसो का मानव सुभाव क्या था है ना तो सामाजिक समझोते का जो प्रतिपादन रूसो करते हैं वो किस किताब में करते हैं सोशल कॉंट्रेक्ट जहान में रखेगा दा सोशल कॉंट्रेक्ट में रूसो अपने सामाजिक समझोता का सिद्दान्द का प्रतिपादन करते हैं रूसो प्रतक्स लोगतांत्रिक राज्जी की कल्पना करता है जिसको अगी हम आगे देखेंगे ठीक है ना और चलिए इस वीडियो नोट में इतना ही मिलते हैं नेक्ट वीडियो नोट में मानो सोभाव प्राकरती का बस्ता समझोते कारण इन सभी टोपिक्स पर हम चर्चा करेंगे आई होप आपको ये वीडियो नोट अच्छे से समझ में आया होगा परिजय की उपर था कुछ मैं अच्पून रचनाओं की उपर था आपको टोपिक से जोड़ने के लिए था सिंपल लेंग्वेज में था इतना कुछ देखा, सुना, समझा तो लाइक बनता है और लाइक आपने कर भी दिया होगा शेर भी कर दीजिए अपने हर ग्रूप में टेलिग्राम चैनल पर इसका लिंक आपको मिल जाएगा और वीडियोज का भी मिल जाएगा थैंक्यू सो मच